नमस्कार दोस्तों, tech support Pradeep YouTube channel में आप सबका स्वागत करते हैं। तो दोस्तों एक और नई वीडियो लेके आए हैं आपके लिए, और ये जो वीडियो है काफ़ी हेल्पफुल, काफ़ी अच्छी जानकारी इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। अगर आप एक पीएफ अकाउंट होल्डर्स हैं, आप भी epfo के मेंबर हैं, आपका भी पीएफ का पैसा जो है epfo यानी कि कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के पास जमा हो रहा है, तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरी देखना। इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस लाइव आपको दिखाऊंगा कि क्या वो स्टेप है जिसको आप फॉलो करके अपना पूरा पीएफ का पैसा जो है घर बैठे ऑनलाइन निकाल सकते हैं। अगर ये वीडियो आपने पूरी देख ली तो आप खुद का ही नहीं, अपने फ्रेंड फैमिली मेंबर में जिसका भी पीएफ अकाउंट है उसका भी पीएफ का पैसा, पूरा पीएफ का पैसा घर बैठे ऑनलाइन निकाल सकते हैं। epfo ने ये फैसिलिटी दे दी है, आपको कहीं पर भी जाने की जरूरत नहीं है। दोस्तों यहाँ पे मैं पीएफ पासबुक के माध्यम से आपको बता देता हूँ, दिखा देता हूँ कि कौन सा पैसा निकालने के लिए मैं बात कर रहा हूँ। पीएफ का पूरा पैसा, जब आप पीएफ की पासबुक चेक करते हैं तो उसमें तीन, यहाँ पर तीन जगह पे आपको जो है आपका पीएफ का अमाउंट शो होता है। पहला जो होता है वो कर्मचारी शेयर, दूसरा होता है जो है नियोक्ता शेयर, तीसरा जो है पेंशन अंशदान यानी कि पेंशन कंट्रीब्यूशन। तो ये तीनों जो अमाउंट है, ये तीनों पूरा पीएफ का पैसा, ये तीनों जो अमाउंट का जो पैसा है कैसे विड्रॉ कर सकते हैं, पूरी डिटेल से इस वीडियो में पूरा प्रोसेस दिखाऊंगा और बताऊंगा। उससे पहले छोटी सी आपके साथ एक जानकारी शेयर करना चाहता हूं कि जब आप किसी कंपनी में जॉब स्टार्ट करते हैं, आपका जब पीएफ अकाउंट नया क्रिएट होता है, तो जब आपकी जो सैलरी रहती है, बेसिक सैलरी प्लस डीए, उसका जो बारह परसेंट पीएफ में जमा होता है, तो वो यहाँ पर पूरा का पूरा बारह परसेंट कर्मचारी शेयर में आ जाता है। और वो कहते हैं ना कि कंपनी भी इतना ही दे रही है, तो जो कंपनी यानी कि जो एम्प्लॉयर है यानी कि जो नियोक्ता है वो बारह परसेंट जो देता है, अंशदान जमा कराता है, उसका जो है थ्री पॉइंट सिक्स सेवन यहाँ पे नियोक्ता शेयर में आ जाता है यहाँ पर, और जो बचा एट पॉइंट थ्री थी वो यहाँ पे पेंशन अंशदान में चला जाता है, पेंशन कंट्रीब्यूशन में चला जाता है। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले छोटी सी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप इस तरह की हेल्पफुल वीडियो बनाना चाहते हैं, हमें सपोर्ट करना चाहते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले। तो चलिए अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आपको स्टेप बाय स्टेप आपको प्रोसेस दिखाता हूं। तो दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले epfo का जो यूएएन का जो पोर्टल है उसको ओपन कर लेना है। इस तरह से ओपन हो जाएगा। बाकी इसका जो लिंक है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। यहाँ पर आपको अपना बारह डिजिट का यूनिवर्सल अकाउंट नंबर, पासवर्ड और ये जो कैप्चा कोड है यहाँ पे मेंशन करके साइन इन कर लेना है। अगर आप पासवर्ड भूल जाते हैं तो यहाँ पे देखिए फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन है, इस पर प्रेस करके पासवर्ड रिकवर भी कर सकते हैं। इसके लिए मैंने वीडियो बना रखी, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं अपनी डिटेल मेंशन कर लेता हूँ, उसके बाद साइन इन करके फिर आगे आपको जो है प्रोसेस दिखाता हूँ। यहाँ पे मैंने अपना बारह डिजिट का यूनिवर्सल अकाउंट नंबर मेंशन कर दिया, यहाँ पर पासवर्ड कर डाल दिया है यहाँ पे, और ये जो कैप्चा कोड था यहाँ पे मेंशन कर दिया। अब कर देता हूँ मैं साइन इन, और जैसे साइन इन करेंगे इस तरह से जो है साइन इन लॉगिन हो जाएगा। अब यहाँ पे मैं आपको दो चीजें बताता हूँ, वो आपको ध्यान देनी सबसे जरूरी है। पहला क्या, आप यहाँ पे व्यू का ऑप्शन है, इस पर जाके सर्विस हिस्ट्री पे प्रेस करेंगे तो यहाँ पर अगर आपकी दो पीएफ मेंबर आईडी आती हैं, जैसे कि इसकी दो आ रही हैं, तो क्या करना है, पहले आपको पुरानी जो ये पीएफ मेंबर आईडी है, इसका पूरा का पूरा पैसा नई पीएफ मेंबर आईडी में जो करंट पीएफ मेंबर आईडी रहती है उसमें ट्रांसफ़र कर लेना है। अदरवाइज ट्रांसफ़र नहीं करेंगे तो आपका इस पीएफ मेंबर आईडी का जो पुरानी पीएफ मेंबर आईडी रहती है उसका पैसा आपका नहीं withdraw होगा। तो आपको सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, तो सबसे इंपॉर्टेंट बात आपको ध्यान देनी ये है कि अगर आपकी एक से ज़्यादा पीएफ मेंबर आईडी है यहाँ पे, तो पुरानी पीएफ मेंबर आईडी का पैसा आपको करंट में ट्रांसफ़र कर लेना है। अदरवाइज आपका पीएफ का पैसा पुरानी जो पीएफ मेंबर आईडी रहती है उसमें रह जाएगा, वो नहीं निकाल पाएंगे। अगर आपकी यहाँ पे तीन पीएफ मेंबर आईडी है तो पिछली पुरानी दो पीएफ मेंबर आईडी का पैसा आपको तीसरी में ट्रांसफर कर लेना है। अगर दो आती हैं तो यहाँ पे फर्स्ट ये जो पीएफ मेंबर आईडी है इसका पैसा आपको जो सेकंड नंबर पे जो पीएफ मेंबर आईडी रहती है इसमें ट्रांसफर कर लेना है। अगर आप पुरानी पीएफ मेंबर आईडी का पैसा करंट में ट्रांसफर नहीं करेंगे तो आपकी पुरानी जो पीएफ मेंबर आईडी रहती है उसका पैसा withdraw नहीं होगा, वो पैसा आप निकाल नहीं पाएंगे। अब इसने जो है अपनी पुरानी पीएफ मेंबर आईडी जो ये है इसका पैसा इसमें ट्रांसफर कर लिया है। अब यहाँ पे दूसरी चीज आपको क्या ध्यान देनी है, मैनेज में जाके केवाईसी में यहाँ पर आपको अपनी तीन केवाईसी लिंक करनी जरूरी है। पहला आधार, दूसरा बैंक, तीसरा पैन कार्ड। ठीक है, अगर केवाईसी लिंक नहीं है तो यहाँ पे देखिए add KYC, bank, PAN, Aadhaar, यहाँ पर टिक करके और यहाँ पर अपनी डिटेल मेंशन करके यहाँ पे सेव करेंगे। उसके बाद जो है ये केवाईसी पेंडिंग जाएगी फिर अप्रूवल के लिए, और जैसे आपकी कंपनी अप्रूव करेगी केवाईसी अप्रूव हो जाएगी, यहाँ पे आ जाएगी डिजिटल अप्रूव्ड केवाईसी में। तो बैंक इसलिए ज़रूरी है क्योंकि आपका पीएफ का पैसा है वो आपके बैंक अकाउंट में आएगा, और आधार कार्ड इंपॉर्टेंट है, आधार कार्ड केवाईसी और पैन कार्ड से आपका जो पीएफ का पैसा है उस पर टैक्स टीडीएस ना लगे। ठीक है, जब ये सारा काम आप कर लें तो उसके बाद जैसे ही लॉगिन करेंगे यहाँ पे इस तरह से लॉगिन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे ऑनलाइन सर्विसेज का ये जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे क्लेम फॉर्म 31 19 10 D and 10 C ये जो ऑप्शन है ये वाला ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है। और जैसे ये सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर आपको अपना बैंक अकाउंट नंबर का पूरा नंबर यहाँ पर मेंशन करना है। जो बैंक अकाउंट आपके यूएएन अकाउंट के साथ लिंक है वो बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पर पूरा मेंशन करके वेरीफाई करना है। तो चलिए मैं यहाँ पे मैं मेंशन कर देता हूँ, यहाँ पे मैं मेंशन कर दिया मैंने यहाँ पे। उसके बाद वेरीफाई का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद ये पूछेगा यहाँ पर I agree to terms and condition, यहाँ पर यस कर देना है। और जैसे यस करेंगे आपका बैंक अकाउंट मैच हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए ग्रीन करके ओके आ जाएगा इस तरह से। उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा प्रोसेस्ड फॉर ऑनलाइन क्लेम, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने एक विंडो और आ जाएगी। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से आ जाएगा और यहाँ पे आएगा I want to apply for, तो यहाँ पे सेलेक्ट क्लेम ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले पूरा पीएफ निकाल रहे हैं तो आपको फॉर्म 19 अप्लाई करना है।
Only PF withdraw form 19, ठीक है, ये होता है पीएफ के पैसों के लिए। ये वाला जो पैसा रहता है एम्प्लॉय शेयर और ये जो एम्प्लॉयर शेयर का ये जो पैसा रहता है इसके लिए होता है ये फॉर्म 19। उसके बाद जो पेंशन का पैसा रहता है, ये वाला पेंशन कंट्रीब्यूशन का ये जो पैसा रहता है उसके लिए आपको ये अप्लाई करना है only pension withdraw form 10 C। तो ये सारा पैसा आपका विड्रॉ हो जाएगा। तो अभी जो है इस वाले पैसे के लिए ये फॉर्म जो है सेलेक्ट करते हैं only PF withdraw form 19। जैसे ये सेलेक्ट करेंगे यहाँ पे देखिए अपलोड फॉर्म 15 जी का ऑप्शन आएगा। अगर आपकी सर्विस जो है पाँच साल से कम है और आपका जो पीएफ का पैसा पचास हजार से ज़्यादा है तो आपको ये जो है पंद्रह जी फॉर्म भर के अपलोड करना पड़ेगा। अगर आपकी सर्विस टोटल सर्विस पाँच साल से कम है और पीएफ का पैसा आपका पचास हजार से ज़्यादा है तो आपको पंद्रह जी फॉर्म भरना पड़ेगा, अदरवाइज आपका पीएफ का जो पैसा रहता है उस पर टीडीएस कट जाएगा, ठीक है। तो अगर आपकी सर्विस पाँच साल से ज़्यादा है, पीएफ का पैसा अगर कम है या ज़्यादा है तो आपको भरने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपकी सर्विस एक केस में ही भरना है, अगर आपकी सर्विस जो है टोटल सर्विस पाँच साल से कम है और पीएफ का पैसा पचास हज़ार से ज़्यादा है तो ये आपको भरना है। अब यहाँ पे इसका जो है मैं आपको दिखा देता हूँ इसकी जो टोटल सर्विस है। अब यहाँ पे देखिए इसका जो टोटल पैसा है पचास हज़ार से कम है, पचास हज़ार से ज़्यादा नहीं है, तो इसको जो है पंद्रह जी फॉर्म भरने की ज़रूरत नहीं है। अगर पचास हज़ार से ज़्यादा अमाउंट रहती तो पंद्रह जी फॉर्म जो है वो भरना पड़ता, ठीक है। तो इसको पंद्रह जी फॉर्म जो है भरने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको नहीं पता पंद्रह जी फॉर्म कैसे भरते हैं, कैसे अपलोड करते हैं, इसके लिए मैं जो है एक सेपरेट डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मेरे को बता देना, ठीक है। उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर एम्प्लॉय एड्रेस, जो आपके आधार कार्ड में जो एड्रेस है वो यहाँ पर आपको मेंशन करना है। उसके बाद तो चलिए यहाँ पे मैं एड्रेस मेंशन कर देता हूँ। अब यहाँ पे मैंने जो है इसका एड्रेस मेंशन कर दिया। उसके बाद यहाँ पे upload scan copy of cheque या फिर पासबुक, आपका जो बैंक अकाउंट आपके यूएएन अकाउंट के साथ लिंक है उसके या तो पासबुक आपको अपलोड करनी है या फिर चेकबुक, और वो उसका जो साइज है सौ के बी से पाँच सौ के बी के बीच में होना चाहिए और वो जो है जेपीजी फॉर्मेट में होनी चाहिए, ठीक है। और उस पर आपका नाम, आपका बैंक अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड जो है मेंशन होना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए चूज फाइल का ऑप्शन है, इस पर प्रेस करके मैं अपलोड कर देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए बैंक चेक है, इसका जो साइज है मैं आपको दिखा देता हूँ, एक सौ छप्पन के बी है, तो सौ के बी से पाँच सौ के बी के बीच में मांगा तो ये चलेगा, ठीक है। यहाँ पे अपलोड कर दिया। उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे देखिए मैं प्रमाणित करता हूँ हूँ कि मैंने यूएन पोर्टल पर सी डाटा को भली बाती देख लिया है। तो यहाँ पे ये आपसे कंफर्मेशन पूछ रहा है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे I am apply for this claim using my Aadhaar credential, यहाँ पे छोटा सा बॉक्स है, इस पर टिक कर देना है, टिक कर देना है, ठीक है, टिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे गेट आधार ओटीपी, आपके जो आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक रहता है उस पर एक ओटीपी आएगा। तो चलिए इस पर मैं जो है प्रेस कर देता हूँ जिससे कि ओटीपी आ जाए। गेट आधार ओटीपी पे मैं क्लिक कर देता हूँ तो यहाँ पे प्लीज वेट, और यहाँ पे देखिए success OTP has been send on mobile number registered with UIDAI। जो आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर रजिस्टर रहता है उस पर ओटीपी चला गया और वो ओटीपी जो है यहाँ पर मेंशन करके validate OTP and submit claim form पर क्लिक कर देना है। तो मेरे पास ओटीपी आ गया है, वो मैं मेंशन कर देता हूँ। यहाँ पे ओटीपी यहाँ पे मैंने मेंशन कर दिया। अब यहाँ पे validate OTP and submit claim form इस पर क्लिक कर देता हूँ और एक कुछ सेकंड लगेगा। उसके बाद देखिए OTP has been verified, e KYC updated and PF final withdraw claim form submit successfully on unified portal, please click here to view PDF। इस पर प्लेस करके जो है आप अपनी पीडीएफ भी और जो रिक्वेस्ट सबमिट करिए वो चेक कर सकते हो और यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हो। ठीक है, तो ये हमने जो है पीएफ यानी कि ये जो पैसा है एम्प्लॉय शेयर और एम्प्लॉयर शेयर, इसके लिए जो है हमने अप्लाई कर दिया। अब दोस्तों यहाँ पे मैं आपको एक बात और बता देता हूँ, ये पेंशन अंशदान का पैसा अप्लाई करने से पहले, ये पेंशन का पैसा विड्रॉ करने से पहले कि अगर आपकी जो सर्विस है, अगर आपने किसी कंपनी में 180 दिन से पहले काम करके छोड़ दिया, यानी कि 6 महीने से पहले आपने काम करके छोड़ दिया, तो ये पेंशन अंशदान का जो पैसा रहता है, पेंशन कंट्रीब्यूशन का, इसको आप विड्रॉ नहीं कर सकते, इसको निकाल नहीं सकते। तो पेंशन का पैसा निकालने के लिए आपकी जो है सर्विस मिनिमम जो सर्विस है 180 दिन या फिर 180 दिन से ज़्यादा होनी चाहिए, यानी कि 6 महीने से ज़्यादा की होनी चाहिए। अगर आपने किसी कंपनी में एक महीने काम किया, फिर दो महीने काम किया या तीन महीने काम किया, तो ये पीएफ का जो पैसा रहता है इसको आप कभी भी विड्रॉ कर सकते हो। बट पेंशन के केस में अगर आपकी सर्विस छः महीने से कम की है तो आप इसको विड्रॉ नहीं कर सकते। अब यहाँ पे मैं आपको एक बात और बता देता हूँ कि अगर आपकी टोटल सर्विस, अगर आपने एक कंपनी में काम किया हो या फिर मल्टीपल कंपनियों में अगर आपने काम किया है, तो टोटल सर्विस अगर आपकी नौ साल छः महीने से ज़्यादा हो गई है तब भी आप इस पेंशन के पैसों को विड्रॉ नहीं कर सकते। अगर 9 साल 6 महीने से ज्यादा की सर्विस हो गई है तो ये पेंशन का पैसा आपको कैसे मिलेगा, मैं आपको बता देता हूं कि जब आप अट्ठावन साल के हो जाएंगे, यानी कि 58 ईयर की जब आपकी एज हो जाएगी, तो आपको EPFO की तरफ से हर महीने पेंशन मिलेगी ईपीएस पेंशन स्कीम के तहत। उसके लिए आपको फॉर्म टेन डी भर के या फिर ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन आपका जहां पर भी पीएफ अकाउंट है EPFO के उस पीएफ ऑफिस में आपको जमा कराना पड़ेगा। तो ये पेंशन कंट्रीब्यूशन का ये जो पैसा है, यानी कि पेंशन अंशदान का ये जो पैसा है, ये अमाउंट है, अगर आपकी सर्विस छह महीने से ज़्यादा की है और नौ साल छह महीने से कम की है तो इसको आप विड्रॉ कर सकते हो, इसको निकाल सकते हो। अगर छः महीने से, मैं फिर बता देता हूँ, छः महीने से कम की सर्विस है तो ये पैसा आपको बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। और नौ साल छः महीने से ज़्यादा की सर्विस हो जाती है तो फिर आपको अट्ठावन साल के जब हो जाएंगे तो ईपीएस पेंशन स्कीम के तहत आपको हर महीने पेंशन मिलेगी। मिनिमम पेंशन अभी जो है एक हज़ार रुपये, बाकी आपकी सर्विस पे डिपेंड करता है कि आपकी आपको जो है कितनी पेंशन मिले। तो अगर नौ साल छः महीने से कम की सर्विस है तो इसको आप विड्रॉ कर सकते हो, इस अमाउंट को जो है आप निकाल सकते हो। तो चलिए इस अमाउंट को निकालने के लिए आपको जो है फॉर्म टेन सी भरना पड़ेगा। तो उसको कैसे अप्लाई करते हैं, कैसे भरते हैं, वो भी मैं आपको प्रोसेस दिखा देता हूं। अभी जो पेंशन का पैसा है, कंट्रीब्यूशन, पेंशन कंट्रीब्यूशन, इसके पैसों के लिए क्या करना है, दोबारा से ऑनलाइन सर्विसेज का जो ऑप्शन है इस पर जाना है।
और यहाँ पर जाके फिर वही option claim form thirty one nineteen ten C ten D इसको सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको बैंक अकाउंट नंबर आपका पूरा मेंशन करके वेरीफाई करना है। जब बैंक अकाउंट नंबर मेंशन कर देंगे उसके बाद वेरीफाई का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे फिर I agree to the terms and condition उस पर यस नो यस कर देना है। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा same processed for online claim, इस पर क्लिक कर देना है। और जैसे इस पर क्लिक करेंगे कुछ सेकंड के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से विंडो आ जाएगी और यहाँ पर आएगा I want to apply for. अब यहाँ पे सेलेक्ट क्लेम ऑप्शन में जाके आपको only pension withdraw form ten C select करना है इस वाले पैसे के लिए, जो पेंशन कंट्रीब्यूशन है इसके पैसे के लिए। अगर ये सेलेक्ट करेंगे दोबारा तो यहाँ पे इस तरह से मैसेज आ जाएगा your previous claim is already pending, ठीक है। तो यहाँ क्योंकि ये हमने ऑलरेडी अप्लाई कर दिया है तो अब यहाँ पे फॉर्म टेन सी सेलेक्ट करना है। और ये जो PF advance form thirty one ये पीएफ एडवांस के लिए होता है। तो जब फुल एंड फाइनल पीएफ का पूरा पैसा निकालना है हमें तो फॉर्म नाइनटीन और फॉर्म टेन सी हमें सेलेक्ट करना पड़ता है। अब यहाँ पे देखिए ओनली पेंशन विड्रॉ, अब यहाँ पे फॉर्म टेन सी हमने सेलेक्ट किया। अब यहाँ पर एम्प्लॉय का एड्रेस और यहाँ पर फिर वही जो है चेक बैंक की पासबुक अपलोड करनी है, जिसका साइज सौ के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, जिसका साइज सौ के बी मिनिमम और मैक्सिमम यानी कि पाँच सौ के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो चूज़ फाइल करते हैं और यहाँ पे इसका जो साइज है वो है यहाँ पे एक सौ चौवन के बी, ठीक है। तो इसको मैंने अटैच कर दिया और यहाँ पे मैं एम्प्लॉय का एड्रेस यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ फटाफट। यहाँ पे मैंने जो है एम्प्लॉय यानी कि कर्मचारी जो आपका एड्रेस रहता है आधार कार्ड में वो यहाँ पे मेंशन कर दिया। अब नीचे की तरफ आते हैं तो यहाँ पे छोटा सा बॉक्स है, I am apply for this claim, यहाँ पे इस पर चेक कर देना है और यहाँ पे गेट आधार ओटीपी। उसके बाद सेम वही आपका जो आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर रजिस्टर रहता है उस पर ओटीपी जाएगा और ओटीपी यहाँ पे मेंशन करके validate OTP and submit claim form पर प्रेस कर देना है। तो चलिए ओटीपी मैं चेक कर लेता हूँ आया कि नहीं आया। यहाँ पे ओटीपी मैंने मेंशन कर दिया। उसके बाद validate OTP and submit claim form इस पर प्रेस करना है और कुछ सेकंड के बाद यहाँ पे जो है रिक्वेस्ट आपका जो पेंशन का पैसा रहता है, पेंशन कंट्रीब्यूशन का ये जो पैसा रहता है इस, उसके बाद यहाँ पे मैसेज आएगा OTP has been verified, e KYC updated and pension withdraw claim form submit successfully on unified portal, please click here to view PDF. इस पर क्लिक करके आप जो है अपना पीडीएफ जो रिक्वेस्ट सबमिट करी थी वो डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ पे। तो इस तरह से जो है आप अपना पूरा पीएफ का पैसा यानी कि इस वाला ये वाला पैसा और ये जो पेंशन का पैसा है निकालने के लिए फुल एंड फाइनल पीएफ के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद ऑनलाइन सर्विसेज के इस ऑप्शन में जाएंगे, ट्रैक क्लेम स्टेटस पे जाएंगे तो यहाँ पे ट्रैक क्लेम जो है ट्रैक भी कर सकते हो। यहाँ पे अभी देख सकते हो submitted at portal, current status यहाँ पे ये आ रहा है, ठीक है। उसके बाद जैसे ही ये आप ये रिक्वेस्ट जो है आपकी EPFO यानी कि कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के पास चली गई है और जैसे ही वो इसको वैलिडेट करेंगे, वेरीफाई करेंगे, उसके बाद आपका पीएफ का पैसा सात से दस दिन में आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। उसके चार पांच दिन बाद जैसे ही आप यूएन पोर्टल पर लॉगिन करके अपना क्लेम ट्रैक स्टेटस जब आप चेक करेंगे, जैसे ही यूएएन पोर्टल पर लॉगिन कर लेंगे उसके बाद यहाँ पे ऑनलाइन सर्विसेज का ये जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करके और यहाँ पे जो है ट्रैक क्लेम स्टेटस, इस पर जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको दिखा देगा कि क्या आपका करंट में स्टेटस है। यहाँ पे देख सकते हो क्लेम सेटल्ड हो गया है यहाँ पे, ठीक है। ये फॉर्म टेन सी और फॉर्म नाइनटीन था पीएफ के पैसों के लिए और पेंशन के पैसों के लिए। इसके अलावा जो epfo की जहां पर हम अपना पीएफ का पासबुक और ईपीएस पासबुक और क्लेम स्टेटस चेक करते हैं, इस वेबसाइट को ओपन करना है और यहाँ पर आपको अपना जो है 12 डिजिट का यूनिवर्सल अकाउंट नंबर और पासवर्ड और ये जो कैप्चा कोड यहाँ पे मेंशन करके साइन इन लॉगिन कर लेना है। तो चलिए ये डिटेल मैंने मेंशन कर दी है, अब मैं कर लेता हूँ लॉगिन। और यहाँ पर आपको अपनी पीएफ मेंबर आईडी सेलेक्ट करके व्यू क्लेम स्टेटस ट्रैक पे जो है ऑप्शन जो है सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको दिखा देगा आपका क्लेम स्टेटस, यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे क्लेम स्टेटस दिखा रहा है सेटल्ड। और यहाँ पे जो अमाउंट आपकी जो है बैंक अकाउंट में कितना जो है पैसा बैंक अकाउंट में क्रेडिट हुआ है रिमार्क में दिखा देगा कि योर क्लेम, क्लेम आईडी दिखा देगा, has been settle, payment send via NEFT, जो भी डेट रहेगी यहाँ पे डेट दिखा देगा। तो इस तरह से जो है आप अपना क्लेम स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। दोस्तों आशा करता हूँ ये जानकारी, ये इन्फॉर्मेशन मैंने आपके साथ शेयर करी, आपको पसंद आई होगी। अब आप भी जो है अपना खुद का या फिर अपने फ्रेंड फैमिली मेंबर में जिसका भी पीएफ अकाउंट है, उन्होंने कहीं पर नौकरी नहीं कर रहे हैं, वो दो महीने से ज़्यादा हो गया है, तो पूरा पीएफ का पैसा निकालना चाहते हैं ऑनलाइन घर बैठे, तो जो मैंने स्टेप बताया, जो मैंने प्रोसेस दिखाया आपको लाइव, वो प्रोसेस, वो जो स्टेप है फॉलो करके, यूज करके आप कहीं से भी इंटरनेट के माध्यम से घर बैठे किसी का भी अपने फ्रेंड फैमिली मेंबर में किसी का भी जो है पीएफ का पैसा ऑनलाइन निकाल सकते हैं। और दोस्तों आगे भी मैं इस तरह की helpful technical video, knowledge based video आपके लिए लेके आऊंगा, तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। वीडियो के ठीक नीचे कुछ इस तरह से रेड कलर में आपको सब्सक्राइब का बटन मिलेगा, इसको दबा लीजिए। जब इसको दबाएंगे, प्रेस करेंगे तो इसके साथ साथ बेल आइकन भी आएगा, उसको भी प्रेस करके ऑल का जो ऑप्शन है उसको सेलेक्ट कर लीजिए, जिससे कि आपको इस तरह की हेल्पफुल नॉलेज बेस्ड वीडियो जो है लगातार मिलती रहेंगी। दोस्तों मिलते हैं नई एक और helpful technical knowledge based video के साथ, तब तक अपना ख्याल रखेगा।